movie की शुरुआत होती है और हमें सबसे पहले एक एयरपोर्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां पर ब्रॉडी नाम का एक पायलट ट्रैक पर दौड़ा चला जा रहा है और हम देखते हैं कि वो किसी से वीडियो कॉल पर बात कर रहा है। दरअसल ब्रॉडी अपनी बेटी ब्राई से बात कर रहा है और उसके चेहरे पर खुशी साफ झलक रही थी। दरअसल उसकी बेटी ब्राई काफी दिनों बाद उससे मिलने के लिए आ रही थी और इसीलिए ब्रॉडी की खुशी का तो ठिकाना नहीं था। वो ब्राई से कहता है कि मैं जल्द ही अपना काम फिनिश करके तुमसे मिलने के लिए आ जाऊंगा। ब्रॉडी अपने बातों को विराम देते ही Plane पर पहुंच चुका था और वो सबसे पहले पायलट केबिन में आकर अपने को पायलट डेल से मिलता है। अब ब्रॉडी और डेल के बीच में कुछ कॉन्वर्सेशन हो रही थी, तभी एक ऑफिसर ब्रॉडी को बाहर बुलाता है। वो ऑफिसर ब्रॉडी को बाहर बुलाकर ये बताता है कि हम तुम्हें एक जिम्मेदारी वाला काम दे रहे हैं। दरअसल तुम्हें इस Plane में अपने साथ एक कातिल को ले जाना होगा जिसका नाम लुइस है, क्योंकि इस वक्त हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, इसलिए इमरजेंसी होने के कारण हम तुम्हारे साथ इस कातिल को Plane में भेज रहे हैं। इस कातिल का नाम लुइस है जो कि बहुत ज्यादा ताकतवर है। वो ऑफिसर कहता है तुम्हें इस पे खास नजर रखनी होगी। ब्रॉडी उस कातिल लुइस को Plane में बिठाकर अपने Plane की उड़ान भर देता है। रात का समय था, तभी ब्रॉडी अपने को पायलट डेल को बताता है कि जल्द ही वापस आकर वो अपनी बेटी से मिलने वाला है और इसी वजह से वो बहुत ज्यादा खुश है। तभी डेल और ब्रॉडी को कुछ महसूस होता है। दरअसल बाहर का मौसम बहुत ज्यादा बिगड़ता जा रहा था। ब्रॉडी जल्दी से बाहर आकर सारे पैसेंजर्स को अलर्ट करता है और सभी को सीट बेल्ट लगाने के लिए कहता है। वो वापस आकर जल्दी से रेडियो के थ्रू कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन मौसम इतना ज्यादा बिगड़ चुका था कि सभी कनेक्शंस टूटते जा रहे थे और इनकी कोई भी बात ऑफिसर से नहीं हो पाती। डेल और ब्रॉडी दोनों मिलकर कुछ न कुछ जुगाड़ ढूंढ ही रहे थे कि सडन बिजली का जोरदार झटका Plane से टकराता है। ब्रॉडी बहुत ज्यादा घबरा जाता है। वो जल्दी से उठकर बाहर अपने पैसेंजर्स को देखने के लिए आता है। वो Plane में मौजूद सारे पैसेंजर्स को काम डाउन करने की कोशिश करता है कि तभी बिजली का एक और जोरदार झटका Plane को लगता है और अब तो रेडियो सिग्नल के साथ साथ स्क्रीन ने भी काम करना बंद कर दिया था, जिससे इन लोगों को आगे की लोकेशन फाइंड आउट करने में बहुत मुश्किल हो रही थी। Plane की सारी लाइट्स भी ऑटोमेटिकली ऑफ होती जा रही थी और अब ब्रॉडी इमरजेंसी लैंडिंग का फैसला करता है। दरअसल इस खतरनाक मौसम में उड़ान भरना मूर्खता का काम होगा, इसीलिए वो डेल से कहता है कि हमें अभी इमरजेंसी लैंडिंग करनी होगी। तभी Plane जब नीचे की तरफ लैंड कर रहा था, Plane में मौजूद एक ओल्ड लेडी अपनी सीट बेल्ट को खोल देती है, जिसके कारण वो Plane में ही टकराकर नीचे के फ्लोर पर गिर जाती है और टकराव इतना ज्यादा तेज था कि इमीडिएटली उसकी मौत हो जाती है। यहाँ पर ब्रॉडी एक अलर्ट जारी करता है कि कोई भी अपनी सीट बेल्ट ना खोले, सभी अपनी सीट पर सुरक्षित बैठे रहें। और अब ब्रॉडी जल्द ही एक आइलैंड पर Plane को लैंड करवा देता है। दरअसल ब्रॉडी को भी इस जगह के बारे में कोई खबर नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं उसे ये आइलैंड सेफ लगा, इसीलिए उसने यहाँ Plane को लैंड करवा दिया। वहीं दूसरी तरफ हमें कंट्रोल रूम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर ऑफिसर्स ये देखकर हैरान थे कि Plane का संपर्क उनके कंट्रोल रूम से टूट चुका है। ऐसा देखकर उन्हें इस बात का अंदाजा हो चुका था कि कहीं न कहीं कुछ न कुछ तो गड़बड़ हो चुकी है और इस वक्त Plane कहाँ है ये सभी फाइंड आउट करने की कोशिश में लग जाते हैं। ब्रॉडी सभी पैसेंजर्स को Plane से नीचे उतरने के लिए कहता है और उन्हें आश्वासन देता है कि हम जल्द ही सुरक्षित अपने घरों को लौट जाएंगे, आप सभी को हम पर भरोसा करना होगा। तभी एक एयर होस्टेस ब्रॉडी को आकर बताती है कि लुइस को Plane में लाने वाले ऑफिसर की डेथ हो चुकी है। इस बात पर ब्रॉडी एयर होस्टेस से कहता है कि हमें अब पिछली बातों पर ध्यान न देकर आगे के बारे में सोचना चाहिए। हमारे साथ इस वक्त बहुत सारे पैसेंजर्स हैं और सभी की जान बचाना हमारा फर्ज है। ब्रॉडी सारे पैसेंजर्स को काम डाउन करते हुए कहता है कि आप लोगों को ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Plane में अभी भी इलेक्ट्रिसिटी मौजूद है और हम जल्द ही कुछ न कुछ जुगाड़ कर ही लेंगे। तब तक आप सभी लोग यहाँ पर निश्चिंत होकर आराम से रहें। अब सीन शिफ्ट होता है कंट्रोल रूम में, जहाँ पर Plane का ओनर एक रेस्क्यू टीम को बुलाता है। वो रेस्क्यू टीम को इस इंसिडेंट के बारे में पूरी जानकारी देता है और जल्द से जल्द उसके Plane को ढूंढ निकालने के लिए कहता है। उधर ब्रॉडी Plane में हुई कुछ कुछ खराबियों को ठीक करने की कोशिश करता है। तभी को पायलट डेल ब्रॉडी को आकर बताता है कि मैंने अभी अभी मैप चेक किया है, जहाँ से हमें ये पता चला है कि हम इस वक्त एक प्राइवेट आइलैंड पर आकर रुके हैं और ये आइलैंड बहुत ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि इस आइलैंड पर डाकुओं का कब्जा है और यहाँ पर लूटपाट की घटनाएं अक्सर सामने आती रहती हैं। ब्रॉडी डेल की ये बातें सुनकर थोड़ा चिंता में आ जाता है। वो डेल से कहता है कि हमें जल्द ही रेस्क्यू टीम को किसी भी हाल में यहाँ बुलाना ही होगा। ब्रॉडी अब डायरेक्टली पैसेंजर्स के सामने आता है। वो सारे पैसेंजर्स को बताता है कि यहाँ पर रेडियो सिग्नल नहीं आ रहा है और हमें यहाँ से जाकर रेडियो सिग्नल को ढूंढना ही होगा ताकि हम रेस्क्यू टीम को इन्फॉर्म कर सकें। ये सुनकर सारे पैसेंजर्स घबरा जाते हैं। तभी ब्रॉडी उन सभी को बताता है कि डेल आप सभी के साथ रहेगा और अब वो लुइस के हथकड़ी खोलते हुए कहता है कि लुइस मेरे साथ जाएगा। लुइस पहले तो ये देखकर हैरान था कि मैं तो एक कातिल हूँ, तो आखिर ये ब्रॉडी मुझे अपने साथ क्यों ले जाना चाह रहा है। ब्रॉडी अपनी बात खत्म करते ही बिना समय गंवाए लुइस को लेकर वहाँ से निकल जाता है। दूसरी तरफ हम यहाँ रहने वाले गुंडों के लीडर को देखते हैं और इसका नाम डाटू जुनवार था। इस लीडर के पास भागकर एक आदमी आता है और इनके आइलैंड पर Plane की इमरजेंसी लैंडिंग की पूरी इन्फॉर्मेशन देता है। डाटू ये खबर सुनते ही खुश हो जाता है। वो फटाफट से उस आदमी को कुछ पैसे देकर वहाँ से जाने के लिए कहता है और अब डाटू अपनी पूरी टीम से कहता है कि जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें वहाँ के लिए निकलना है। इस लीडर की बातों से ये साफ जाहिर था कि वो हमले की तैयारी कर रहा है। इस वक्त हमें ब्रॉडी को दिखाया जाता है जो कि लुइस के साथ जंगल के रास्ते आगे बढ़ रहा था। वैसे तो लुइस के मन में बहुत सारे सवाल चल रहे थे, इसलिए वो ब्रॉडी से पूछता है कि आखिर तुमने मुझे आजाद क्यों किया। तभी ब्रॉडी लुइस को बताता है कि शायद मैं तुम पे पूरी तरह विश्वास नहीं कर पा रहा था, क्योंकि तुम्हें उन पैसेंजर्स के साथ अकेला छोड़ना शायद नुकसानदायक हो सकता था और मैं तुम्हें इसलिए भी अपने साथ लेकर आया हूँ ताकि तुम हमारी मदद करो और अपनी ताकत का सही इस्तेमाल करके उन गुंडों का सामना करो। लुइस और ब्रॉडी के बीच में लगातार कॉन्वर्सेशन चल रही थी। तभी सडन लुइस के बोलने की आवाज बंद हो जाती है और जब ब्रॉडी टर्न होकर पीछे की ओर देखता है तो लुइस इस वक्त वहाँ से गायब हो चुका था। ब्रॉडी लुइस को ढूंढने में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसलिए वो आगे की ओर बढ़ता रहता है और जल्द ही वो एक ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहाँ पर फोन बूथ था। वो जल्दी से कंट्रोल रूम में कॉल लगाता है। अनफॉर्चुनेटली वो अपना मैसेज कंट्रोल रूम तक नहीं पहुंचा पाता, क्योंकि वहाँ का कनेक्शन वीक होने के कारण वो अपना मैसेज अच्छे से कंट्रोल रूम तक नहीं पहुंचा पा रहा था। तभी ब्रॉडी के दिमाग में एक आइडिया आता है।
वो जल्दी से अपनी बेटी ब्राई को कॉल करता है। उसकी बेटी ब्रॉडी की आवाज़ अच्छे से सुन पा रही थी। ब्रॉडी इसी का फ़ायदा उठाते हुए अपनी बेटी को पूरी इन्फॉर्मेशन एक पेपर पे लिखने के लिए कहता है। वो अपनी बेटी से कहता है कि मैं तुम्हें जो भी इन्फॉर्मेशन पेपर पर लिखवा रहा हूँ, ये सारी इन्फॉर्मेशन तुम्हें मेरे ऑफ़िस तक पहुँचानी होगी, क्योंकि हम लोग एक आइलैंड पर फंस चुके हैं और हमें इमीडिएटली मदद की ज़रूरत है। और तभी कॉन्वर्सेशन के दौरान वहाँ पर एक आदमी आ जाता है, जो कि ब्रॉडी को फ़ोन पर बात करता देख उस पर अटैक कर देता है और अब दोनों के बीच में हाथापाई शुरू हो जाती है। लेकिन ब्रॉडी बहुत ज़्यादा ताकतवर था, इसलिए वो जल्द ही उस आदमी को वहीं धराशायी कर देता है। तभी ब्रॉडी को वहाँ पर किसी और के भी आने की आवाज़ सुनाई देती है। किसी को कमरे में आता देख ब्रॉडी जल्दी से अपने आप को छुपा लेता है और तभी वहीं पर एंट्री होती है लुइस की। लुइस ब्रॉडी को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाने लगता है। वो उससे कहता है, मैं लुइस हूँ, तुम बाहर आ सकते हो। ब्रॉडी लुइस की आवाज़ सुनकर तुरंत ही बाहर आ जाता है। तभी लुइस ब्रॉडी को बताता है कि मैंने बहुत सारे गुंडों को मार गिराया और उनके हथियार छीन कर ले आया हूँ ताकि हमें निपटने में आसानी रहे। ब्रॉडी लुइस के इस मूव से काफ़ी खुश था। अब वो दोनों जल्दी से आधे आधे हथियार को डिवाइड कर लेते हैं। अब ये दोनों वहाँ से निकलकर जैसे ही नीचे की ओर आते हैं, इन्हें वहीं पर एक चलता हुआ कैमरा मिलता है, जिसको चेक करने पर इन्हें ये पता चलता है, दरअसल उस कैमरे में काफ़ी पुराने वीडियोस भी कैद थी। इन्हें देखने पर इन दोनों को ये पता चलता है कि ये खतरनाक गुंडे और इनकी पूरी टीम यहाँ पर आने वाले पैसेंजर्स को अपने कब्जे में कर लेती है और फिर इनकी फैमिली को ब्लैकमेल करके इनसे मोटी रकम मांगती है। ये वीडियो देखते ही ब्रॉडी अपने पैसेंजर्स को बचाने के लिए वहाँ से भागता है। वहीं सारे पैसेंजर्स बेहाल बैठे हुए थे। तभी इन्हें दूर से आती हुई गाड़ी दिखाई देती है। उस गाड़ी को देखकर इन सभी को ऐसा लग रहा था कि शायद ये ब्रॉडी और लुइस है और ये जल्द ही उस गाड़ी के सामने आकर खुशी से उस गाड़ी को रोकने लगते हैं। लेकिन ये गाड़ी लुइस और ब्रॉडी की नहीं, बल्कि उन गुंडों की थी। उन गुंडों की टीम वहाँ पहुँचते ही हवा में फायरिंग करने लगती है, जिसके कारण सारे पैसेंजर्स और भी ज़्यादा घबरा जाते हैं। उन गुंडों का लीडर डेल का कॉलर पकड़ लेता है और उससे सारे पैसेंजर्स की लिस्ट माँगता है। डेल घबराकर उसके हाथ में पूरी की पूरी लिस्ट थमा देता है। वो लीडर डेल को धमकाते हुए कहता है कि तुम्हारा सीनियर पायलट कहाँ है? डेल घबराते हुए लीडर को बताने की कोशिश करता है कि ब्रॉडी किसी काम से इस जंगल में गया हुआ है। उसी दौरान एक पैसेंजर लेडी घबराकर वहाँ से भागने की कोशिश करती है। उसे भागता देख वो लीडर इमीडिएटली उस लेडी को वहीं पर शूट कर देता है, जिससे सारे पैसेंजर्स में इस वक्त खौफ का माहौल बन चुका था। तब तक वहीं पर ब्रॉडी और लुइस भी पहुँच चुके थे और वो दोनों ये सब छुप कर देख रहे थे। ब्रॉडी ये मंजर देखकर आग बबूला हो जाता है। वो उस लीडर को मारने के लिए आगे की ओर बढ़ता है, लेकिन तभी लुइस उसे वहाँ पर रोक लेता है और उससे सही मौके का इंतज़ार करने के लिए कहता है। अब वो लीडर एक एक कर सभी पैसेंजर्स को अपनी बस में बिठाने लगता है और अपने कुछ साथियों को Plane के अंदर भेजता है और उससे कहता है कि सारे सामान को लूट कर ले आए। उधर वो लीडर सारे पैसेंजर्स को लेकर अपने अड्डे पर निकल जाता है। ब्रॉडी अपने हाथ से सिचुएशन को निकलता हुआ देख बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। वो लुइस के ऊपर गुस्सा करते हुए कहता है कि मेरे सारे पैसेंजर्स खतरे में हैं और तुमने मुझे जाने भी नहीं दिया। तभी लुइस ब्रॉडी को समझाते हुए कहता है कि हमें इस वक्त सामंजस्य से काम लेना होगा, क्योंकि उन गुंडों की टीम बहुत ज़्यादा बड़ी है और हम अकेले उनका सामना नहीं कर सकते। उसके लिए हमें प्लानिंग की ज़रूरत है। अब ये दोनों फटाफट से Plane के अंदर पहुँचते हैं, जहाँ पर दो गुंडे Plane का सारा कीमती सामान इकट्ठा कर रहे थे। ब्रॉडी और लुइस दोनों उन पर हमला करते हुए उन्हें धराशायी कर देते हैं और उनसे पूछते हैं कि आखिर तुम्हारा लीडर हमारे पैसेंजर्स को कहाँ लेकर गया है। वो गुंडे इन दोनों को उस जगह की पूरी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम ब्रॉडी की डॉटर को देखते हैं, जिसने अपने पिता द्वारा बताई गई सारी इन्फॉर्मेशन को उसके ऑफिस में बता दिया था। अब जैसे ही उसकी बेटी के द्वारा बताई गई जगह के बारे में सर्च किया जाता है, पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन खुलकर इनके सामने आ जाती है। अब बिना समय गंवाए ये जल्दी अपनी रेस्क्यू टीम को वहाँ भेजने का फैसला करते हैं। इधर ब्रॉडी और लुइस उनके अड्डे पर पहुँच चुके थे। वहाँ पहुंचकर ये दोनों क्या देखते हैं कि वो गुंडे इन सारे पैसेंजर्स का वीडियो बना रहे हैं। दरअसल वो लोग ये पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ये पैसेंजर्स किस जगह से बिलोंग करते हैं, क्योंकि वो इनके बारे में पूरी की पूरी डिटेल्स निकालना चाहते हैं। दूसरी तरफ हम क्या देखते हैं कि प्राइवेट रेस्क्यू टीम Plane के पास पहुंच चुकी है, लेकिन वहां पर तो इस वक्त कोई भी मौजूद नहीं है। वो टीम फटाफट से Plane के अंदर जाती है। वहाँ Plane में सिर्फ दो लोगों की डेड बॉडी पड़ी थी और रेस्क्यू टीम को एक टी शर्ट भी मिलती है, जहाँ पर ब्रॉडी ने उन गुंडों के अड्डे के बारे में लिखा हुआ था। अब रेस्क्यू टीम इन्हें बचाने के लिए उस अड्डे की ओर निकल पड़ती है। वहीं ब्रॉडी और लुइस बहुत ही शांति से अंदर घुसने की प्लानिंग करते हैं। दोनों चुपके चुपके से आकर पहरा दे रहे दो गुंडों का मुंह बंद कर देते हैं और उन्हें वहीं पर मार देते हैं और फिर वहीं बने एक सीक्रेट दरवाजे से अंदर की ओर घुसने की कोशिश करते हैं। थोड़ा आगे चलने पर इन्हें एक विंडो दिखाई देती है, जहां से देखने पर इन्हें अपने पूरे पैसेंजर्स की लोकेशन का पता चल जाता है। लुइस जल्दी से वहां पर एक वेपन को उठाता है और एक एक कर पहरा दे रहे गुंडों को मारने की कोशिश करने लगता है। ब्रॉडी मौका पाते ही जल्दी से गुंडे की पैंट से रूम की चाबी निकाल लेता है और उस रूम का ताला खोल देता है, जहाँ पर सारे पैसेंजर्स फंसे हुए थे और सारे पैसेंजर्स को वहाँ से भागने के लिए कहता है और सभी को बताता है कि अपने Plane के पास पहुँच जाएं, क्योंकि वहाँ पर हम सभी को बचाने के लिए रेस्क्यू टीम आ चुकी होगी। तभी लुइस ब्रॉडी के पास आकर उसे बताता है कि बाहर की तरफ और भी गुंडों की टीम मौजूद है और हमारे पैसेंजर्स का यहाँ से निकलना बहुत ज्यादा मुश्किल है। लेकिन ब्रॉडी किसी भी हाल में इस वक्त उन पैसेंजर्स को वहाँ से निकालना चाहता था, इसलिए वो लुइस के साथ मिलकर एक प्लान बनाता है और उससे कहता है कि मैं इन गुंडों का ध्यान भटकाने की कोशिश करूंगा और इतने में ही तुम सारे पैसेंजर्स को लेकर यहाँ से निकल जाना। ब्रॉडी उन गुंडों के सामने आ जाता है। वो उससे कहता है कि तुम्हें हम सबको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि जल्द ही हमारी रेस्क्यू टीम हमें बचाने के लिए यहाँ पहुँच जाएगी और फिर तुम सब मारे जाओगे। उसके बाद सुनते ही एक गुंडा उसके मुंह पर जोरदार मुक्का मारता है और ब्रॉडी वहीं नीचे गिर जाता है। तभी वो लीडर ब्रॉडी से कहता है कि इतनी आसानी से तो मैं किसी को भी नहीं छोड़ता। वो ब्रॉडी को शूट ही करने वाला था कि तभी इमीडिएटली वहाँ पर रेस्क्यू टीम आ जाती है और उन सभी पर हमला कर देती है। वो जल्दी से ब्रॉडी को बस में बिठाकर वहाँ से निकलकर सीधा Plane के पास पहुँच जाते हैं। रेस्क्यू टीम के हमले की वजह से काफी गुंडे मारे जा चुके थे। मरने वालों में से लीडर का भाई भी था। वो लीडर अपने भाई को मरा हुआ देखकर काफी ज्यादा आग बबूला हो जाता है। तभी वो लीडर अपनी टीम से गुस्से में कहता है कि हमें पैसा नहीं बल्कि सबकी मौत चाहिए, एक एक को चुन चुन कर मार दो। और अब सभी इनका पीछा करते हुए वहाँ से निकल पड़ते हैं। बस में आते हुए रेस्क्यू टीम का लीडर ब्रॉडी को बताता है कि हमारी टीम बहुत छोटी है, क्योंकि जो बड़ी रेस्क्यू टीम है उसे आने में समय लगेगा और हम सभी प्राइवेट टीम के मेंबर्स हैं। हमने शॉर्टकट तरीके से यहाँ जल्दी पहुँचने का फैसला किया, क्योंकि शायद बड़ी रेस्क्यू टीम को यहाँ तक पहुँचने में काफी ज्यादा वक्त लग सकता है। उनकी बात सुनकर पहले तो ब्रॉडी घबरा जाता है, फिर वो सभी को हिम्मत देते हुए कहता है कि इनके लिए तो हम ही काफी हैं। ये जल्द ही Plane वाली जगह पर पहुंच चुके थे। ब्रॉडी सभी पैसेंजर से हिम्मत बनाए रखने के लिए कहता है। वो सभी को बताता है कि हमारी रेस्क्यू टीम आ चुकी है और जल्द ही हम यहाँ से Plane में बैठकर निकल जाएंगे। सारे पैसेंजर्स Plane में बैठ चुके थे। ब्रॉडी और रेस्क्यू टीम मिलकर Plane को ठीक करने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन इतने में ही एक बार फिर से उन गुंडों की टीम वहाँ आ पहुँचती है और अब यहाँ दोनों टीम्स के बीच खतरनाक फायरिंग शुरू होती है। इधर रेस्क्यू टीम के पास काफी न्यू टेक्नोलॉजी के वेपन्स थे, इसलिए वो जल्द ही काफी गुंडों को मार गिराते हैं। वहीं ब्रॉडी सभी को आकर बताता है कि हमने Plane को ठीक कर लिया है और जल्द ही हम उड़ान भर लेंगे। तभी ब्रॉडी के सामने लुइस आ जाता है। वो लुइस को उसकी मदद करने के लिए बहुत थैंक यू कहता है और उससे कहता है, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। इतना कहते ही वो Plane के अंदर चला जाता है। वहीं लुइस को एक अजीब सा बैग मिलता है। वो जैसे उस बैग को खोलकर देखता है, उसमें ढेर सारे पैसे थे। वो पूरा का पूरा बैग पैसों से भरा हुआ था। लुइस पहले तो वही बैग को छोड़कर एक एक कर उन गुंडों से लड़ाई करने लगता है। दूसरी तरफ ब्रॉडी ने Plane को टर्न ऑन कर लिया था। वो जल्द ही रेस्क्यू टीम को अंदर आने के लिए कहता है। वहीं दूसरी तरफ हम उन गुंडों के लीडर को देखते हैं जो कि Plane पर बॉम्ब फेंकने वाला था। ब्रॉडी Plane के अंदर बैठा था। वो ये मंजर देख लेता है, लेकिन तभी दूसरी ओर से लुइस भी उस गुंडे को देख लेता है और वो अपना पक्का निशाना लगाकर एक ही बार में उस लीडर को वहीं मार गिराता है। ब्रॉडी दूर से ये सब कुछ अपनी आंखों से देख रहा था। लुइस को छोड़कर सभी लोग Plane में चढ़ चुके थे। लुइस जल्दी से वो पैसों से भरा बैग लेकर वहाँ से फरार हो जाता है और ब्रॉडी भी उसे जाने देता है क्योंकि उसने उसकी बहुत ज्यादा मदद की थी। अब जल्दी Plane भी उड़ान भर चुका था। लुइस भी ये देखकर काफी खुशी महसूस करता है। ब्रॉडी बहुत हिम्मत करके अपने को पायलट की मदद से Plane को उस आइलैंड से बहुत दूर वाले रास्ते पर लेकर आ चुका था, लेकिन Plane में ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी न होने के कारण उसे एक ही जगह पर Plane को लैंड करवाना पड़ता है। और अब दोबारा कंट्रोल रूम से भी कनेक्शन जुड़ चुका था और जल्द ही पूरी की पूरी टीम पहुंचकर उन सभी को रेस्क्यू कर लेती है। सभी यहाँ पर बहुत ज्यादा खुश थे। पूरी की पूरी टीम ब्रॉडी को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करती है और उसकी हिम्मत की दाद देते हुए सभी की तालियों की गड़गड़ाहट सुनाई देती है। ब्रॉडी सारे पैसेंजर्स को सुरक्षित पहुंचाकर बहुत खुश था और एट द एंड वो अपनी बेटी को कॉल लगाता है और उससे खुद के सुरक्षित होने की जानकारी देता है। इस बात से दोनों ही बहुत खुश थे और इसी के साथ ये movie यहीं पर एंड हो जाती है। सो फ्रेंड्स, आपको ये movie कैसी लगी हमें ये comment सेक्शन में जरूर बताएं। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching the video.